हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। चलिए आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं राइट टू एजुकेशन की। राइट टू एजुकेशन यानी कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम। इस टॉपिक की कुछ बेसिक बातें करेंगे, ये हमारी आज की क्लास फर्स्ट रहेगी। क्लास फर्स्ट है और टॉपिक का नाम है हमारा निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। टॉपिक का नाम क्या रहेगा? टॉपिक का नाम है निशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। अधिनियम 2009। निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम, ये टॉपिक जो है फर्स्ट ग्रेड में भी है और सेकंड ग्रेड में भी है और साथ ही साथ थर्ड ग्रेड यानी कि रीट में भी है। शिक्षक भर्ती परीक्षाओं के तीनों ग्रेड, चाहे फर्स्ट ग्रेड हो, चाहे सेकंड ग्रेड हो, चाहे थर्ड ग्रेड हो, तीनों परीक्षाओं में इस टॉपिक का अपना एक विशेष महत्व है। और इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है, इस एक्ट, इस एक्ट से रिलेटेड इंग्लिश में एक नाम पूछा जाता है कि इस एक्ट को क्या कहा जाता है या किस नाम से इसको जाना जाता है। तो इसका नाम है the right of, the right of the children, the children to free and to free and compulsory education bill 2000, education bill 2009। इस ये जो बात हमने लिखी है ना, the right of the children to free and compulsory education, ये बात पूछी गई है एग्ज़ाम में कि निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है उसका करेक्ट नाम क्या है। करेक्ट नाम पूछा गया और इस तरह से ये ऑप्शन थे। ये रीट परीक्षा में पूछा गया था कि जो भारत में निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम है उसका करेक्ट नाम क्या है? तो the right of the children to free and compulsory education bill 2009 इसका करेक्ट नाम है। तो दोस्तों आइए बात करते हैं कि कहाँ से शुरुआत हुई थी इस अधिनियम के बारे में और कहाँ तक बात आगे पहुँची और कब इसको भारत में और कब इसको राजस्थान में लागू किया गया था। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये क्लास फर्स्ट रहेगी सिर्फ आज की। इसके बाद इस पूरे राइट टू एजुकेशन को हम लगभग दो या तीन कक्षाओं में पढ़ेंगे, जबकि छोटे-छोटे वीडियो रहेंगे। चार कक्षाओं में इसको कंप्लीट करेंगे, तीन कक्षाओं में टॉपिक पूरा होगा और चौथी क्लास में हम इससे रिलेटेड विभिन्न शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड है चाहे सेकंड ग्रेड है, कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। तो आज की ये क्लास हमारी कौन सी रहेगी? आज की ये क्लास रहेगी फर्स्ट, और मैं आपको इसके इतिहास के बारे में बताऊंगा, यानी कि ये टॉपिक, इस टॉपिक की शुरुआत कहाँ से होती है उसकी हम बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैं आपको बातें बताने वाला हूँ वो सारी की सारी बातें जो हैं कैसी रहेंगी, वन लाइनर रहेंगी। ये सारी की सारी बातें वन लाइनर रहेंगी। तो अगर RTE लागू करने वाले देश की बात करें तो सबसे पहली बात है कि RTE लागू करने वाला, लागू करने वाला प्रथम देश कौन सा था। तो हम क्वेश्चन के रूप में इस टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। RTE लागू करने वाला प्रथम देश अगर अपन से ये पूछा जाए तो दोस्तों ये नॉर्वे था। नॉर्वे जो है सबसे पहले RTE राइट टू एजुकेशन उसी ने लागू किया था। अच्छा, RTE लागू करने वाले नॉर्वे अगर फर्स्ट देश था तो भारत का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों भारत का 135वां स्थान है, 135वां स्थान भारत का। RTE लागू करने में अगर जितने भी देश हैं ना, तो RTE लागू करने वाला भारत 135वां देश है। और सबसे पहले RTE लागू किसने किया था? सबसे पहले RTE लागू किया था नॉर्वे ने। उसके बाद भारत में शिक्षा को मूल अधिकार, ये जो भारत में RTE लागू हुआ ना, 135वां देश है, ये इसको कहते हैं शिक्षा को मूल अधिकार बनाना, शिक्षा को मूल अधिकार बनाना, मूल अधिकार, शिक्षा हमारा मूल अधिकार है, ये RTE में बात कही गई है और इसी के तहत भारत 135वां देश है। उसके बाद अगर हम शुरुआत करें तो सर्वप्रथम इस बिल, इसके बारे में कोई बिल बना होगा, कोई अध्यादेश बना होगा, कोई अधिनियम बना होगा, फिर जाके ये बाद में अधिनियम बना, तो इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? तो दोस्तों सबसे पहले 2 जुलाई 2009 को इस अधिनियम को मंजूरी मिली थी। कब? 2 जुलाई, 2 जुलाई 2009 को इस अधिनियम को मंजूरी मिली थी। इस अधिनियम को मंजूरी मिली थी। 2 जुलाई 2009 को इस अधिनियम को मंजूरी मिली थी। तो अभी तो इस अधिनियम को मंजूरी मिली थी और मंजूरी मिली कब थी? 2 जुलाई 2009 को। अच्छा, उसके बाद कोई भी अध्यादेश जो है अधिनियम कब बनेगा? जब उसको लोकसभा राज्यसभा से गुजरना पड़ेगा, वहाँ पर उपस्थित लोगों की सहमति से ही यह अधिनियम बनने वाला था। तो हम सबसे बात करें कि राज्यसभा में इसको कब पारित किया गया, तो राज्यसभा में दोस्तों, राज्यसभा में राज्यसभा में इसको 20 जुलाई 2009 को, राज्यसभा में 20 जुलाई 2009 को यह अधिनियम पारित हुआ था। अच्छा, राज्यसभा में अगर ये 2 जुलाई 2009 को हुआ था तो फिर लोकसभा में, लोकसभा में ये जो था अधिनियम कब पारित हुआ था? 4 अगस्त 2009 को, 4 अगस्त 2009 को पारित हुआ। फिर इस बिल को 26 अगस्त को, लास्ट में इस बिल को 26 अगस्त, 26 अगस्त 2009 को जो है तत्कालीन हमारी राष्ट्रपति थी माननीय राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल जी, श्रीमती प्रतिभा पाटिल जी, प्रतिभा पाटिल, 26 अगस्त 2009 को हमारी तत्कालीन माननीय प्रधान सॉरी राष्ट्रपति श्रीमती प्रतिभा पाटिल ने जो है इस अधिनियम को स्वीकृत किया था या स्वीकृति दी थी, स्वीकृति दी। तो अगर हम इतनी सी बात करें कि निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, ये फर्स्ट ग्रेड में भी आता है, ये सेकंड ग्रेड में भी आता है, ये थर्ड ग्रेड में भी आता है। तो इसका नाम जो है, करेक्ट नाम है the right of the children to free and compulsory education bill 2009। RTE लागू करने वाला जो है प्रथम देश वो नॉर्वे है, भारत 135वां देश है। 2 जुलाई 2009 को इस अधिनियम को मंजूरी मिली थी। राज्यसभा में ये 20 जुलाई 2009 को पारित हुआ, लोकसभा में ये 4 अगस्त 2009 को पारित हुआ और इस बिल को 26 अगस्त 2009 को माननीय हमारे राष्ट्रपति, तत्कालीन राष्ट्रपति जो थी प्रतिभा पाटिल जी ने, उन्होंने इसको स्वीकृति दी थी।
तो इतनी बात समझ में आ गई आपको। अब बात करते हैं आगे। तो आपको बस इन जैसे मैं लाइनें लिख रहा हूँ ऐसी की ऐसी लाइनें आपको नोटबुक पे लिखनी है। आपको मतलब पूरे बने बनाए नोट्स ही प्रोवाइड करवा रहा हूँ मैं एक तरीके से, पूरे सिस्टमेटिक तरीके से जो है जैसे बातें आपको अपने नोट्स में चाहिए सेम उसी तरह से लिखवा रहा हूँ। और परीक्षा के लास्ट में आप इन नोट्स को पढ़ेंगे तो सारे के सारे क्वेश्चन मुझे लगता है यहाँ से मिल जाएंगे आपको। एक भी चीज़ मैं इस RTE right to education में नहीं छोड़ूंगा जो कि परीक्षा में नहीं पूछी गई हो या परीक्षा में नहीं पूछी जा सकती। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस अधिनियम को मंजूरी मिल गई जी। अब उसके बाद क्या हुआ कि 27 अगस्त 2009, फिर क्या हुआ, डेट आती है कौन सी, 27 अगस्त 2009 को इसे राजपत्र में प्रकाशित किया गया था। राजपत्र गजट होता है, राजपत्र में प्रकाशित किया गया था, प्रकाशित किया गया। कब प्रकाशित किया गया था गजट में इसको? 27 अगस्त 2009 को इसको राजपत्र में प्रकाशित किया गया था। फिर 1 अप्रैल 2010, 1 अप्रैल 2010 को संपूर्ण देश में इसे लागू किया गया था। संपूर्ण देश में इस अधिनियम को लागू किया गया था, लेकिन एक स्टेट को छोड़ा गया था, J and K, Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir को छोड़कर संपूर्ण भारत में इसे लागू कर दिया गया था। और कब लागू कर दिया गया था? 1 अप्रैल 2010 को। और ये जो RTE है, राइट टू एजुकेशन, इसमें कुल जो अध्याय थे, अध्याय कितने थे? अध्याय जो थे वो सात थे। सात थे क्या हैं? RTE में अध्याय सात हैं और धाराएं कितनी हैं? धाराएं हैं अड़तीस। अब किस धारा में क्या कहा गया है ये हम जो पार्ट पढ़ेंगे इसका राइट राइट टू एजुकेशन का, धाराओं के ऊपर पूरी क्लास हो रहेगी कि धारा नंबर एक में क्या कहा गया, धारा नंबर टू में क्या गया, धारा नंबर थ्री, ऐसे अड़तीस की अड़तीस धाराएं मैं आपको बताऊंगा कि किस धारा में क्या बात कही गई है, किस अध्याय में क्या बात कही गई है। तो RTE में, राइट टू एजुकेशन में कुल अध्याय सात हैं और धाराएं अड़तीस हैं। लेकिन अगर हम स्पेशल राजस्थान के संबंध में बात करें, सिर्फ राजस्थान के संबंध में अगर इस अधिनियम की बात करें तो ये तो संपूर्ण भारत के संबंध में बात की है। अगर राजस्थान के संबंध में हम इस अधिनियम की बात करें तो ये अधिनियम जो है एक अप्रैल 2011, एक अप्रैल 2011 को राजस्थान में लागू हुआ था।
2010 को लागू नहीं हुआ था, 1 अप्रैल 2011। और राजस्थान में जो RTE जो है उसके जो अध्याय हैं वो 10 हैं। अध्याय कितने हैं? अध्याय 10 है। और अगर धाराओं की बात करें तो ये धाराएँ जो हैं 29 हैं। राजस्थान के संबंध संदर्भ में अगर बात की जाए कि राजस्थान में RTE राइट टू एजुकेशन कब लागू हुआ था, 1 अप्रैल 2011 को लागू हुआ था। और राजस्थान में राइट टू एजुकेशन में अध्याय 10 हैं और धाराएँ 29 हैं। और राजस्थान में अधिनियम 29 मार्च 2011 को बना था। अगर ये पूछा जाए कि बना कब था, ये 29 मार्च 2011 को बना था। और लागू कब हुआ था? लागू हुआ था 1 अप्रैल 2011 को। ठीक है, ये दोनों बातें आपको याद रखनी है। 27 अगस्त 2009 को राजपत्र में इसको प्रकाशित किया गया था। 1 अप्रैल 2010 को संपूर्ण देश में लागू किया गया था, जम्मू एंड कश्मीर को छोड़कर। और RTE में कुल सात धाराएँ और सॉरी सात अध्याय और 38 धाराएँ हैं। 1 अप्रैल 2011 को राजस्थान में लागू हुआ था, लेकिन बना कब था? ये 29 मार्च 2011 में राजस्थान में बना था। राजस्थान में RTE अध्याय हैं 10 और धाराएँ हैं 29। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बात समझ में आ गई होगी राइट टू एजुकेशन की। तो आपको इसको शुरुआत से देखना है। एक छोटा सा एक वीडियो है आपके लिए। यह क्लास नंबर एक थी। ऐसी RTE की हम तीन चार क्लासेस बनाएँगे और अंत में हम बात करेंगे क्वेश्चंस की। तो वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के बीच में शेयर ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट करें। नमस्कार।